नमस्ते दोस्तों, आज हम what is rectifier, rectifier क्या होता है, उसके प्रकार, types of rectifier और half wave rectifier, इसका स्टडी करने वाले हैं। दोस्तों, rectifier क्या होता है? Rectifier एक सर्किट होता है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। The circuit which converts alternating current into direct current. इस सर्किट में rectifier डायोड इस कंपोनेंट की प्रमुख भूमिका होती है। Rectifier डायोड ही एक चीज़ है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करती है। Diode is a unidirectional component and rectifiers are based on this principle. Diode एक ही दिशा से कंडक्ट होता है और इसी प्रिंसिपल पर आधारित rectifiers कार्य करते हैं। Rectifier के तीन प्रकार होते हैं, half wave rectifier, full wave rectifier और तीसरा फुल वेव ब्रिज rectifier. तो चले आज हम half wave rectifier इस सर्किट का अभ्यास करते हैं। इस सर्किट में एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, एक rectifier डायोड और एक लोड रजिस्टर, इनका उपयोग किया जाता है। इस सर्किट में केवल हाफ साइकिल का आउटपुट मिलता है और इसीलिए इसे half wave rectifier ऐसा कहते हैं। ट्रांसफार्मर की जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है वहाँ पर 230 वोल्ट एसी इनपुट दिया जाता है और सेकेंडरी वाइंडिंग पर हमें ट्रांसफार्मर के रेटिंग के अनुसार 6 वोल्ट या 12 वोल्ट ऐसे आउटपुट एसी वोल्टेज प्राप्त होता है। जब डायोड के पॉजिटिव टर्मिनल पर यानी एनोड पर पॉजिटिव हाफ साइकिल आती है, उसी वक्त डायोड के कैथोड पर resistance RL through negative half cycle मिलती है। ऐसे स्थिति में यह डायोड फॉरवर्ड बायस की स्थिति में आ जाता है और फॉरवर्ड बायस में होने के कारण यह डायोड कंडक्ट होता है और हमें पॉजिटिव हाफ साइकिल का आउटपुट मिलता है।
जब निगेटिव हाफ साइकिल डायोड के एनोड पर आएगी, मतलब डायोड के पॉजिटिव टर्मिनल पर सप्लाई की निगेटिव साइकिल जब आती है, तब यह डायोड रिवर्स बायस में आ जाता है और रिवर्स बायस की स्थिति में डायोड कंडक्ट नहीं होता, मतलब उसमें से करंट फ्लो नहीं हो सकता। इस तरह से जब निगेटिव हाफ साइकिल आती है तब डायोड कंडक्ट नहीं होता और हमें उस हाफ साइकिल का आउटपुट नहीं मिलता। फिर से पॉजिटिव हाफ साइकिल डायोड के एनोड पर आती है, फिर से डायोड कंडक्ट होता है और हमें उस पॉजिटिव हाफ साइकिल का आउटपुट मिलता है। इस तरह से सिर्फ पॉजिटिव हाफ साइकिल का आउटपुट हमें मिलता है, निगेटिव हाफ साइकिल जो होती है उसे एलिमिनेट किया जाता है, उसका आउटपुट नहीं मिलता, इसलिए इसे half wave rectifier ऐसा कहते हैं। Rectifier के इस आउटपुट को डीसी पल्सेटिंग आउटपुट वोल्टेज ऐसे कहा जाता है, क्योंकि इसमें एम्पलीट्यूड ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम लेवल तक पहुंचकर फिर से जीरो पर आती है। इस rectifier की ripplefrequency इनपुट के बराबर होती है और डीसी आउटपुट वोल्टेज यह सेकेंडरी वाइंडिंग पर प्राप्त होने वाले वोल्टेज से 0.6 वोल्ट कम होता है। दोस्तों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। जय हिंद। और इसी तरह half wave rectifier पूरा हुआ।